कारतूस और मैगजीन चोरी मामले में उप सरपंच पति धराए। दो पुलिस आयुक्त निरीक्षक, पांच बीएमपी सिपाही एवं एक होमगार्ड के विरुद्ध कार्यवाही। भागलपुर सुल्तानगंज थाना के बैरक में 100 कारतूस चोरी मामले में पुलिस ने देर रात मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र के भीमकित्ता गांव में सघन छापेमारी की। इस छापेमारी के दौरान पुलिस ने रामपुर खुर्द पंचायत के उप सरपंच को गिरफ्तार किया है। सुल्तानगंज थाना के बैरक से 100 कारतूस, दो मोबाइल और मैगजीन लेकर थाने में बंद एक नाबालिग चोर फरार हो गया था। हालांकि पुलिस ने कार्रवाई करते हुए उसे गिरफ्तार कर लिया है। मिली जानकारी के मुताबिक पेन गांव में दो घरों में चोरी की घटना घटित होने के बाद लोगों ने उस नाबालिग को पकड़कर पुलिस के हवाले किया था। तत्पश्चात उस नाबालिग को मौका मिलते ही उसने थाना में ही चोरी कर फरार हो गया। मामले की जानकारी मिलते ही विधि व्यवस्था डीएसपी डॉक्टर गौरव कुमार के नेतृत्व में सुल्तानगंज, बाथ और अकबर नगर थाना के द्वारा छापेमारी शुरू की गई। पकड़ाए युवक के पास से पुलिस ने मैगजीन सहित 25 कारतूस बरामद कर लिया। वहीं उसने पुलिसियाई पूछताछ में यह बात बताई कि उसने नाथनगर प्रखंड क्षेत्र के रामपुर खुर्द पंचायत के उपसरपंच कुंदन चौधरी को बेचा है। तत्पश्चात पुलिस ने उप सरपंच के घर की घेराबंदी कर उप सरपंच पति कुंदन चौधरी को जैसे ही गिरफ्तार करना चाहा तो वह मौके से भागने का प्रयास करने लगा, लेकिन पुलिस बलों की मदद से उसे धर दबोचा। पुलिस ने उसके पास से पांच कारतूस बरामद किया है। वहीं इस मामले में सुल्तानगंज थाना के दो पुलिस आयुक्त निरीक्षक, पांच बीएमपी सिपाही एवं एक होमगार्ड के विरुद्ध अनुशासनिक कार्यवाही भी की गई है। कुंदन चौधरी का पूर्व से भी आपराधिक इतिहास रहा है। उसके विरुद्ध आर्म्स एक्ट एवं रंगदारी के तीन मामले, विस्फोटक पदार्थ से संबंधित एक मामले और चोरी से संबंधित एक मामले दर्ज हैं। सुल्तानगंज से श्यामानंद सिंह की रिपोर्ट।